नमस्कार दोस्तों सौधित किरती हूं आपसे भी कर शिक्षा प्रवामे दोस्तों मैं करूना आप लोगों के लिए लेकर के आए हूं क्लास 11 की एकाउंटेंसी टर्म सेकिंड एन्वल एक्जामनेशन की मार्किंग स्कीम तो बेटा ये मौर्निंग शिफ्ट की मार्निंग स्क चालिस तंबर का पेपर बिटा आप लोगों का आज हुआ था दो घंटे का टाइम इस के लिए आपको दिया गया था आप जल्दी से इस आंसर की को देख लें अपने कुशिंस के आंसर को टली कर लें आपकी स्क्रीन पर आपको ये दिख रहा होगा और इसी के साथ बिटा आपको अच्छी लगे यूसफुल लगे तो पिटा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल भी मद भूलना पिटा सिक्षा प्रभा पर आप लोग देख सकते हैं अपने सभी एक्जाम्स की मार्किंग स्कीम को आपके मॉडल टेस्ट पेपर को आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग और सिक्षा प्रभा पे तो इसलिए बिटा आप सिक्षा प्रभा को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें को इस वक्ति हाँ पर आपको आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है और इंटरनल चॉइस का ये को प्रेशन था और मैं आपको त्योरी के लिए एक विकल्प दिया गया था प्रेशन नमबर नाइन है बिटा तीन नमबर का प्रेशन था आपको जर्णल प्रिपेर करना था बेटा आप वीडियो को पाउस करके भी देख सकते हैं अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा जल्दी से रन कर रही है इंटर्नल चॉइस यहां पर आपको इस कॉश्चन में भी दी गई थी पाउच नमबर में बेटा यह आपके लिए था ट्राइल बेलेंस शीट आपको यहां पर तयार करनी थी but question no.11 statement of affairs profit and loss का statement question no.12 trading account deb it and credit account अफको शो करना था और इसका भी Profit and Loss एकाउंट आपको बिनाना था पहले न शीट आपको इसके लिए प्रपेर करने थी पिटा देख लीजे आप अपने कुशिन के आंसर में भी मैं तो क्या होता था कुशिन पेपर में ही कुशिन के साथ आंसर से लिख करके ले आती थी और मैच कर लेते थे तो आप लोग भी अगर कहीं पे आंसर लिख करके लाएं हैं तो टेली कर लीजे तो बिटा ये थी आपकी पुरी की पुरी मार्किंग स्कीम आशा करती हूं आपकी लिए वीडियो काफी यूसफुल रहा होगा